श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदरा राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आप दूसरों की गलतियों को नजरंदाज करें आप इस समय में दूसरों की छोटी छोटी गलतियों पर नाराज हो सकते हैं आपके अपनों से भी नाराज होने की संभावना रहेगी दोस्तों हर चीज़ को पॉजिटिव नजरिये से देखे हर सिच्वेशन को शान्ती से संभालने की कोशिश करें आप अपनी फैमिली के साथ रहें ए ही निवेश ना करें और पैसों का लेंदेन करना नुकसान दाइक हो सकता है अगर काम में मन ना लगे तो परिशान ना हो क्यूंकि आप सब कुछ संभाल लोगे आप काफी मेहनत करने वाली विक्ति है आप जैसे मेहनती लोगों को समस्याओं से बाहर निकलने के मार्ग मिल जाते है इस समय में अगर आप नया पार्टनर ढूंड रहे है तो आपको मिल सकता है दिन लवलाइप के लिए अच्छा रहेगा लेकिन किसी को प्रपोस करने के लिए ये समय ठीक नहीं है तो थोड़ा रुक जाना ही बेहतर रहेगा अपने पार्टनर से दूर ले जाने व अपनी पढ़ाई पर देना है आप ख्यालों में खो सकते है या फिर आपका मन भटक सकता है बाहरी दुनिया की तरफ ज्यादा खिचाओ रहेगा लेकिन आपको अपनी पढ़ाई पर ही पूरा फोकस रखना है क्योंकि आपके जीवन में पढ़ाई सबसे महतोपुर्ण है पढ़ाई का यही सही समय है बाकी चीजों के मौके जीवन में बार बार आने ही वाले है अगर आपके स्वास्थ की बात करते है तो कमरदर्द या पैरों में दर्द की शिकायत रह सकती है सर्दी खासी होने की संभाव नहीं रहेगी छोटी मोटी समस्याय रह सकती है कोई च कान्तर होगे आपके लिए लाबदायक रहेगा। इस दिन हो सके तो मंदिर जरूर जाए, भगवान से प्रार्थना करे और एक रुपए का सिकह गुल्लक में जरूर डाले। इस समय में आपके लिए हरे रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और आपके लिए इस दिन पाच अंक लकी साबित हो सकता है। दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है। लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।